हेलो बच्चों, कक्षा 8 के विज्ञान विषय के अंतर्गत पाठ किशोर अवस्था की ओर के तीसरे भाग में आपका स्वागत है। आशा है आप इस पाठ के पहले और दूसरे भाग को देख चुके होंगे और समझ चुके होंगे। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कायांतरण क्या है, कीट एवं मेंढक में जीवन चक्र पूर्ण करने में हार्मोन का योगदान, किशोर अवस्था में स्वास्थ्य, किशोर अवस्था की पोषक आवश्यकताएं, व्यक्तिगत स्वच्छता, शारीरिक व्यायाम व योग का महत्व, नशीली दवाओं का निषेध तथा किशोर अवस्था में गर्भधारण की समस्या। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कायांतरण के बारे में। बच्चों, आप रेशम कीट एवं मेंढक के जीवन चक्र के बारे में पिछली कक्षा में जान चुके हैं। कीट एवं मेंढक को वयस्क रूप में आने के लिए अनेक चरणों से गुजरना पड़ता है। लार्वा से वयस्क बनने की इस प्रक्रिया को कायांतरण या मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। कीट एवं मेंढक में जीवन चक्र पूर्ण करने में हार्मोन का योगदान। कीटों में कायांतरण का नियंत्रण कीट हार्मोन द्वारा होता है। मेंढक में थायराइड द्वारा स्रावित हार्मोन थायरोक्सिन कायांतरण का नियंत्रण करती है। थायरोक्सिन के उत्पादन के लिए जल में आयोडीन की उपस्थिति अनिवार्य है। सोचो, जिस जल में टैडपोल वृद्धि कर रहे हैं और उसमें पर्याप्त मात्रा में आयोडीन ना हो तो क्या होगा? बच्चों, ऐसी स्थिति में टैडपोल वयस्क मेंढक में परिवर्धित नहीं हो सकेंगे। किशोर अवस्था में स्वास्थ्य। क्या मनुष्य में सिर्फ शारीरिक रोग नहीं होना ही स्वास्थ्य है? नहीं, ऐसा नहीं है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक कुशलता में संतुलन आवश्यक है। किसी व्यक्ति में शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक कुशलता में संतुलन बनाए रखने के लिए संतुलित आहार, व्यक्तिगत स्वच्छता एवं सफाई का नियमित रूप से पालन करना जरूरी होता है। साथ ही पर्याप्त शारीरिक व्यायाम की भी आवश्यकता होती है। किशोर अवस्था में जब शारीरिक वृद्धि होती है तो ये सारी बातें और भी अधिक आवश्यक हो जाती हैं। किशोर अवस्था ऊर्जा की चरम अवस्था होती है। इस समय व्यक्ति अपने आप को संतुलित रखकर कार्य करता जाए तो वह अपनी ज़िंदगी की हर ऊंचाई को छूने में सफल हो जाता है। किशोर अवस्था की पोषक आवश्यकताएं। किशोर अवस्था तेजी से वृद्धि एवं विकास की अवस्था है। इस अवस्था में पौष्टिक व संतुलित आहार की नितांत आवश्यकता होती है।
शारीरिक विकास में विभिन्न आहार की भूमिका अलग-अलग होती है, जैसे शक्ति देने वाले आहार, शरीर की वृद्धि व विकास वाले आहार, बीमारियों से सुरक्षा देने वाले आहार। शक्ति देने वाले आहार हैं चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरा, मकई, मड़ुआ और इनसे तैयार खाद्य पदार्थ जैसे सेवई, चूड़ा, सूजी, दलिया, रोटी, ब्रेड, बिस्किट आदि। इसके साथ ही सभी अनाज, आलू, शकरकंद, चीनी, गुड़, शहद या मधु आदि। अगला आहार है शरीर की वृद्धि व विकास वाले आहार। इसमें आते हैं दालें, चना, सोयाबीन, मूंगफली, दूध, लस्सी, पनीर, दूध से बनी वस्तुएं जैसे खोआ, आइसक्रीम आदि। इसके साथ ही अंडा, मुर्गा, मांस, मछली इत्यादि। अगला आहार है बीमारियों से सुरक्षा देने वाले आहार। इसमें आते हैं हरी सब्जियां, पत्तेदार सब्जियां और फल इत्यादि। बच्चों, स्वस्थ रहने के लिए हमें अपने आहार का नियोजन अत्यंत सावधानी पूर्वक करना चाहिए। तीनों तरह के आहार हमें भोजन में शामिल करने चाहिए, तभी हम संतुलित आहार ले सकते हैं और स्वस्थ रह सकते हैं। अगर भोजन में लौह या आयरन तत्व की कमी हो तो क्या होता है? लौह तत्व रक्त का निर्माण करता है। भोजन में यदि लौह तत्व की कमी हो तो कमजोरी का आभास होता है। इससे एनीमिया रोग भी हो सकता है। इसलिए किशोर अवस्था में लौह युक्त खाद्य पदार्थ जैसे पत्तेदार सब्जियां, गुड़, संतरा, मांस आदि का सेवन करना चाहिए। बच्चों, भोजन में लौह तत्व के अवशोषण की कमी से एनीमिया होता है। इस रोग में रक्त में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। सामान्यतः यह रोग पुरुष के रक्त में 14 से 17 ग्राम प्रति डेसीलीटर एवं स्त्री के रक्त में 12 से 15 ग्राम प्रति डेसीलीटर से कम हीमोग्लोबिन आने पर उत्पन्न होता है। आपने देखा होगा आपके विद्यालय में आयरन की गोली खिलाई जाती है। ये आयरन की गोलियां एनीमिया से बचाव का काम करती हैं। व्यक्तिगत स्वच्छता। हमें नियमित रूप से स्नान व त्वचा की सफाई, नाखून काटना, शौच संबंधी सफाई, मुंह व दांतों की सफाई, नाक व कान की सफाई तथा आंतरिक वस्त्रों व अंगों की नियमित सफाई करनी चाहिए। यदि सफाई नहीं रखी गई तो जीवाणुओं से संक्रमित होने का खतरा रहता है।
शारीरिक व्यायाम व योग का हमारे जीवन में अत्यंत महत्व है। ताज़ी हवा में टहलने और खेलने से शरीर चुस्त दुरुस्त रहता है। वहीं योग के द्वारा हम शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रह सकते हैं। इसके महत्व को देखते हुए ही पूरे विश्व में 21 जून को विश्व योग दिवस मनाया जाता है। नशीली दवाओं या ड्रग्स का निषेध। किशोर अवस्था व्यक्ति के शारीरिक एवं मानसिक रूप से अधिक सक्रियता का समय है, जो वृद्धि काल का एक सामान्य भाग है। अतः भ्रमित अथवा असुरक्षित महसूस नहीं करना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति आपको यह बताता है कि किसी ड्रग या नशीली दवा के सेवन से आप अच्छा अथवा तनाव मुक्त महसूस करेंगे तो आपको इसके लिए ना ही कहना चाहिए, अर्थात असहमति देनी चाहिए, जब तक कि वह दवा डॉक्टर द्वारा ना दी गई हो। यदि नशीले पदार्थों का सेवन एक बार कर लेते हैं तो आपको इन्हें बार बार लेने की इच्छा होती है, परंतु कालांतर में यह हानिकारक है। यह स्वास्थ्य एवं खुशी दोनों को ही बर्बाद करने के उपाय हैं। बच्चों, आपने एड्स के विषय में सुना होगा, जो एचआईवी नामक खतरनाक विषाणु द्वारा होता है। यह वायरस एक पीड़ित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में ड्रग के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सिरिंज द्वारा भी जा सकता है। वायरस का संक्रमण दूसरे माध्यमों जैसे कि पीड़ित या रोगी मां के दूध द्वारा उसके शिशु में संक्रमित हो सकता है। एचआईवी से पीड़ित व्यक्ति के साथ असुरक्षित यौन संबंध स्थापित करने से भी इस रोग का संक्रमण हो सकता है। अतः अपने आप को सुरक्षित रखना चाहिए। यदि आपको अपने स्वास्थ्य संबंधी कोई भी अधिक जानकारी चाहिए हो तो अपने नज़दीकी युवा मैत्री केंद्र में जाकर संपर्क कर सकते हैं। किशोर अवस्था में गर्भधारण की समस्या। हमारे देश में विवाह कानून अंतर्गत शादी के लिए न्यूनतम उम्र लड़कियों के लिए 18 वर्ष एवं लड़कों के लिए 21 वर्ष है। किशोर अवस्था में लड़कियाँ शारीरिक एवं मानसिक रूप से मातृत्व के लिए तैयार नहीं होती, साथ ही इससे कई स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं। इससे किशोरियों की पढ़ाई भी प्रभावित होती है। Jharkhand में इसकी जागरूकता हेतु बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान भी चलाया जा रहा है। इसके तहत कम उम्र की बच्चियों की शादी, अर्ली मैरिज को हतोत्साहित कर उन्हें पढ़ाने पर बल दिया जा रहा है।
अब हम पूरे पाठ को संक्षेप में दोहराएंगे। हमने अब तक सीखा, जीवन काल की वह अवधि जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसके परिणाम स्वरूप जनन परिपक्वता आती है, किशोर अवस्था कहलाती है। किशोर एवं किशोरियों में यौवन आरंभ के दौरान कई तरह के शारीरिक, मानसिक एवं संवेदनात्मक परिवर्तन आते हैं, जिसमें हार्मोन की अहम भूमिका होती है। हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित होता है। पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन शारीरिक वृद्धि तथा अन्य ग्रंथियों द्वारा स्रावित हार्मोन का नियंत्रण करता है। अग्नाशय द्वारा इंसुलिन हार्मोन, थायराइड द्वारा थायरोक्सिन हार्मोन तथा एड्रिनल ग्रंथि द्वारा एड्रेनालिन हार्मोन का उत्पादन होता है। पीयूष ग्रंथि स्वयं हार्मोन स्रावित करने के साथ साथ वृषण, अंडाशय, थायराइड तथा एड्रिनल को हार्मोन स्रावित करने के लिए उद्दीपित करता है। टेस्टोस्टेरोन पुरुष हार्मोन है तथा एस्ट्रोजन स्त्री हार्मोन है। इसके साथ ही हमने सीखा शिशु का लिंग निर्धारण युग्मनज के गुणसूत्र XX अथवा XY पर निर्भर करता है। अर्थात जब Y गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में दो गुणसूत्र XY मिलकर नर शिशु के रूप में विकसित होता है। चूँकि Y गुणसूत्र केवल पिता के लिंग गुणसूत्रों में होता है और पुत्र के होने के निर्धारण के लिए X के साथ Y गुणसूत्र का होना आवश्यक है। इससे स्पष्ट है कि जन्म के पहले शिशु के लिंग का निर्धारण उसके पिता के लिंग गुणसूत्रों के द्वारा होता है तथा पुत्र के जन्म के लिए माता उत्तरदायी नहीं होती। अंत में हमने सीखा किशोर अवस्था में संतुलित आहार, व्यक्तिगत स्वच्छता का पालन करना अत्यंत महत्वपूर्ण है।